Welcome to Cryptonic One, बहुत-बहुत स्वागत है मेरे चैनल में आपका, आज आपको बताएंगे Hyper Chen X token क्या है और वो कितने X की capacity रखता है, क्या उसमें entry लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए, ये कुछ बातों का हम आपके साथ discussion करेंगे और कोशिश करेंगे बताने के लिए ये इसमें entry ब फिलहाल जो है इनका कोई specific product नजर नहीं आ रहा, NFT platform ये build करेंगे और features में, feature में क्या रखेंगे, NFT होगा, play to earn game होगी और game store और live streaming ecosystem होगा, दोस्तों live streaming में जैसे जो gamers वगरा होते हैं, उनके हिसाब से जो live streaming का software बिल्ड कर रहे हैं या करेंगे आने वाले time में, तो first of all जो gaming platform है, उसके अंदर जो use होगा, hyfer जो token use होगा, जो already इनका चल रहा है आज की date में, और इसके अलावा और भी कुछ देखनी कोशिश करते हैं, safe and secure बताया है, इनकी जो audit है, वो already हो चुकी है, यहाँ पर view audit का click करके भी आप देख सकते हो, जो tokenomics है, वो 10% buy और sell का ecosystem है, अगर आप 100$ के खरीतते हो, तो 90$ का ही आपको मिलेगा, उसमें से 5% है, वो marketing fees चले जाएगी, मतलब team के पास चले जाएगा, 4.9% है, उससे क्या करेंगे, यह fees जो यह काटेंगे, उससे buy back करेंगे अपने token को, ठीक है, और buy back करने के बाद, जो 1%, जो 0.1% जो fees होगी, उसको कहाँ पर use करेंगे, burning ecosystem में, उसको तुरंत ही यह burn कर देंगे, और जैसे ही burn होगा, तो वो, you know, जैसे जैसे यह burn हो रहा है, इसकी supply कम होती जा रही है, ठीक है, उसके अलाबा, इनका जो phase 1, phase 2 में अभी तक देखा जाए, तो marketing, और YouTuber marketing, जो development है, वो स्टार्ट हुई है NFT platform की affiliating, affiliated जो development है, वो है, और इसमें pink sales, safu, contract वगरा कुछ है, लेकिन actual जो full product है, वो अभी start नहीं हुआ है, अब phase 3 में coin market cap और coin jackो के उपर भी listing हो चुकी है, और NFT market जो place है, वो इनका जो next है, ठीक है, जो next जो NFT marketplace है, वो इनका launch होना बाकी है, exact date तो नहीं बताई, but you know, next जो है, NFT platform ये बनाएंगे, marketplace बनाएंगे, और उसके बाद जो होगा, next ecosystem इनका start हो जाएगा, जैसे NFT वगरा है, इनके जो game से related, या market पे जो भी होगे, वो sell होगे, और उसके बाद ये fees earn करेंगे, उसके बाद नेट Netflix से related भी कुछ ecosystem आएगा सामने, तो ऐसे ऐसे जो चीज़े हैं, इनके आगे आने वाली है, और जब भी, you know, NFT का जो platform आएगा, तब एक अच्छी खासी hype बन सकती है, because इसका जो ecosystem थोड़ा सा study किया, मैंने इनकी जो community के को भी मैंने थोड़ा सा closer देखा, तो community वगरा, जैसे क Shiba, Inu, वगरा, इस type की, इनकी community है, 9000 के आसपस इसके telegram में member है, तो उसी तरह से, you know, एक push कर रहे हैं अपने token को, और push करके इनोंने काफी अच्छा range पे बढ़ा दिया है, इसको बहुत अच्छी, इसका जो price चला गया है, बहुत speedly इसका price गया है, 0.004, चीक है, और इसका अगर all time high देखा जाए, तो 0.007, तो मतलब यह लगा लो कि अपना जो all time high था, उसको तोड़ने के लिए यह पूरी कोशिश कर रहा है, तो all time high को तोड़ना अब इसके लिए बिल्कुल भी, you know, मुश्किल नहीं है, मेरे साब से, बड़, बहुत ज़्यादा hype इसके create हो परसेंट शो हो रहा है, कि इसका जो 49, 49% यह जो बढ़ चुका है, और 30 दिन में यह 27, 54% बढ़ा है, दोस्तो बर्निंग हैवी होने की वज़ए से यह rate सामने निकल के आ रहा है, और काफी लोगों ने, you know, इस news को देखके काफी ज़्यादा burn किया है, अगर मैं इसका stat देखा हुए है, ना coin market cap के उपर, लेकिन थोड़ा से efforts हम YouTubers को भी करने पड़ते हैं, तो दोस्तो अब हम stat के उपर जाते हैं, इसका stat basically क्या है, वो देख लेते हैं, ठीक है, जो stat है, फिलहाल जो market cap है, इसकी 4 million से थोड़ी सी उपर है, मैंने 4 million count की है, और supply जो जब यह market में आये थे, तो 1 billion थी, तो market cap 4 million इसकी आज की date में है, थोड़ा सा उपर ही होगी, और मैंने वो छोटा मोटा जो उसको मैं लिखता नहीं हूँ, तो supply जो 1 billion के आसपास ही जब token आये था, उसके साथ जो supply आये थी 1 billion थी, पंड आज की date में 28 million token हो चुके है, all time high इसका जो market cap गया था, वो 7 million के आसपास था, और आज की date में, जो 7 million के आसपास से, you know, 40, मतलब थोड़ा बहुत कम है, मतलब ये थोड़ा सा और push हो जाएगा, कुछ महीने बाद, या कैसे भी है, तो फिर दुबारे से 7 million easily पहुँच जाएगी, दोस्तों, अगर इसका NFT platform आता है, तो हम approach, you know, एक idea लगाते हैं, because old time high जो इसकी जो 2022 में जब ये push हुआ था, जब token, तो 7 million के आसपास गई थी, तो हम जो है 10x लगाते हैं, यहां से जो market cap पे 10x चले जाएगी, आने वाले time में 70 million के आसपास चले जाएगी, तो 70 million के आसपास, दोस्तों, अगर ये जाती है, और तो ये उस market cap के हिसाब से, market cap से हिसाब से, और आज का जो price अगर देखते हैं, उस market cap के हिसाब से, तो ये 16x के आसपास easily जा सकता है, ये कोई, you know, exact amount नहीं है, just an idea है, अगर 70 million, अगर इसकी supply चले जाती है, because अभी तक गई नहीं, और मैंने जो old time high है, उससे 10 गुना जादा, इसकी जो market cap ली है, अगर जाती है, तो 16x इसका price हो सकता है, आज के हिसाब से, ठीक है, आज का जो price है, वो मैंने आपको बता दिया है, 0.004 के आसपास है, तो आज के हिसाब से, ये 16x बनता है, अगर ये dump होता है, तो उसके हिसाब से आप देख लेना, अगर ये 70 million जाता है, तो ये इ एक चीज़ और है इसके अंदर की वो है burning, burning में भी एक चीज़ मुझे थोड़ा सा, you know, mind में थोड़ा सा hit किया, burning जो में जो सबसे ज़्यादा amount है, marketing से related, तो marketing का जो amount है, 5% के आसपास, इनके पास खुदी जाता है, ठीक है, 10% जो कटता है, 5% ये ले ले लेते हैं, ये जो बात जो buyback करते हैं, जो बाकी जो almost ही 5% है, और ये जो burn है, वो काफी कम है, of course, इसका चलो समझ में आता है, कि burning काफी कम है, उस हिसाब से फिर भी इन्होंने 28 million के आसपास burn कर दी अपने token, और ये जो buyback है, 4.9% जो fees ले रहे हैं, उसका जो buyback करेंगे, तो उस हिसाब से ये buyback होने की वज़े से और burn होने की वज़े से भी इसकी जो price है, जो बहुत अच्छा जा चुका है already, तो ये सब मैं बोलने के बाद एक मन में सवाल आता है, क्या मैं entry इसमें करूं की नहीं करूं, दोस्तो सबसे पहले इसका जो recent days में अगर देखो, तो बहुत ही ज़्यादा इसकी जो market cap बढ़ चुकी है, और इसका जो token का burning की वज़ा से, देखो एक वज़ा होती है, वज़ा ये क्या है burning, burning की वज़ा से इसका जो price है बहुत अच्छा जा चुका है, एक अच्छे level पे जा चुका है, ठीक है, अब यहाँ से correction होना बाकी है, जब ये correction हो जाएगा औ 50% ये down जाता है, जैसे यहाँ पर 55% एक ही दिन में up है, तो अगर ये 50% down जाता है, मतलब यहाँ से 0.002, of course इतना उपर उठ सकता है, तो जा भी सकता है, down कोई problem नहीं है, जब ये जाता है, तो उसके अंदर entry बनती है, ये जाता या जाएगा क्यों, क्योंकि जो 5% है, वो marketing fees ले रही है company, और अगर company को देखा जाए, तो दो ही exchanges के उपर list है, pancake swap और bitmart, bitmart को भी मैं एक अच्छी exchange के अंदर बहुत ही ज़्यादा count नहीं करता, ठीक है, pancake swap की liquidity कभी भी निकाली जा सकती है, और 10% जो tax जो होता है, I am not sure, कि bitmart पे लगता होगा, बट हाँ, ये sure है कि pancake swap जब भी आप buy करोगे तो लगता होगा, तो दोस्तों मेरे हिसाब से इस token के अंदर entry अभी बनती नहीं है, because ये एक महीने के अंदर 2754% already up हो चुका है, अगर इसके बाद भी अगर आप सोचो इसके अंदर entry बनती है, तो मेरे हिसाब से ये गले decision होगा, अब इतना बढ़ने के बाद, कितना आप उमीद करते हो, मतलब मुझे तो उमीद ये है कि ये down जाना चाहिए इस हिसाब से, और जो company होती है वो सबसे पहले token को down करती है, मैं ये कहा रहा हूँ, मतलब company के पास already 5% तो direct आ रहा है, आ रहा तो no point 5% है, लेकिन वो buyback के लिए कुछ और कुछ इनका जो marketing के लिए, अब marketing जो है, उसमें of course यनों company के हाथ में जो चीज है, वो कभी भी उसको dump कर सकती है, इसका मतलब company के पास जो supply है, वो कुछ जादा है, अब exact तो नहीं कह सकते कितनी है, बट हम थोड़ा सा try जरू कर सकते है, because ये इसके जो members है, 432 addresses के उपर ये token already है, अब द क्योंकि most of the crypto company है, वो fake wallets भी बनाती है, और जो fake wallets बनते हैं, तो उसके जो exact counting पे भरोसा नहीं किया जा सकता है, तो wheat mart wallet पे यहाँ पे दिखाया गया है, और एक pink sale जो lock V2 है, उस पे 390 million के असपास है, तो 49% यहाँ पे है, ये कुछ जो starting के होते है, इनके ओपर थोड़ा सा doubt कर सकते हैं, but exact हमें पता नहीं होता भाई, किस wallet में कितना है, और कि कौन सा, जो you know, wallet से dump किया जाएगा, ठीक है, anyway, मैं यह नहीं क्या रहा कि यह dump होगा, but you know, यह जो आज की जो अगर कोई सोच रहा है कि इसमें investor करें, क्योंकि वहाँ पे troll हो रहा है कि 10,000% जाने वाला है तो अगर यह 10,000% जाता है, तो you know, इसके लिए उसको बहुत ज़दा famous होना चाहिए पड़ेगा, बहुत ज़दा marketing करनी पड़ेगी, बहुत सारी exchanges के उपर, एक ने, मैंने जब कुछ कहा, तो एक जो viewer है उनका जब कहते कि, अगर Shiba जा सकता है 10,000% तो यह भी जा सकता है, तो दोस्तों, Shiba के पीछे जो ताकत है, वो, you know, कुछ न कुछ बड़ी ताकत जरूर होगी, उसकी marketing में कोई कमी नहीं थी, listing में कोई कमी नहीं थी, और, you know, partnership में भी किसी भी तरह की कमी नहीं थी, supporters बहुत सारे थे, अब कौन से supporter कहां, कहां से निकल के आ रहे थे, you know, इसस ये पता चलता है कि Shiba Inu के पीछे जो ताकत है, वो बहुत अच्छी खासी मजबूत ताकत थी, ठीक है, इवन New York में भी इन्होंने एक holding लगाई थी, एक बहुत बड़ी, जो building के ऊपर है, उसका भी पता नहीं कितने, you know, किराया होगा, कितने हजार, कितने लाक डोलर किराय होगा, तो Shiba Inu की जो marketing थी, और अगर इनकी marketing देखी जाए, तो मेरे हिसाब से केवल और केवल एक exchanges extra इन्होंने दी है, pancake swap पे तो मैं भी और आप भी इसको list करवा सकते हैं, कोई problem नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, थोड़ा सा पैसा होना चाहिए, that's it, ठीक है, अब ये जो product है, पूरी तरह से नहीं develop नहीं है, और इसमें आपको wait करना चाहिए, थोड़ा बहुत risk ले सकते हैं, बड़ा risky game है, ठीक है, बहुत ही risky ecosystem है, इसके अंदर, अगर dump आई, तो बहुत सारे लोगों का पैसा भी चला जाएगा, ठीक है, अब इसमें जो जब भी य आइज नहीं करता है, इस type के जो protocol में, अगर आपने already इसमें जो बहुत अच्छा profit ले लिया है, क्योंकि मेरे जो कुछ followers है, उन्होंने बताया कि hyper chain x कैसा है, प्लीज बताएं, देखो, कोई भी product अच्छा हो सकता है, इवन product भी नहीं हो, team अच्छी होने ची, product भी zero हो, जै किसे कुछ भी नहीं होता, कि future में product आएगा, उसके दम पे वो 200-500,000 x कर देते हैं, anyway, तो इसका जो product है, आने वाला market में, अगर आपने hold करके रखा हुआ है, तो ये booking का, ये profit booking का time है, अगर आपने hold करके नहीं रखा, entry बनानी है, तो थोड़ा रुक जाओ, अगर आपका थ खोड़ा बहुत ही 10, 50, 20, डोलर ही इसमें invested है, तो NFT का जो इनका ecosystem आने वाला है, ठीक है, जब इनका NFT का ecosystem जो roadmap के हिसाफ से, NFT का ecosystem आने वाला है, और अगर आप इसमें, क्योंकि इसमें निकालना भी खत्रा है, क्योंकि 10% फिर भी कर जाएगा, ठीक है, तो 10, 20, 50, 100, डोलर आ साथ जो पिछला all time high इसने cross करा, उसके बाद थोड़ा बहुत आप इसमें से निकाल लेना, लेकिन अभी कम पैसे लगे हैं, तो निकालने का भी फायदा नहीं है, ज्यादा लगे हैं, तो निकाल लो बिशक से, कोई problem नहीं है, बाकी project आने वाले time में पता चलेगा, देखो exact तो नहीं बता सकता, बट exact मुझे ये चीज थोड़ी सी heavy लग रही है, कि marketing के नाम पे 5, इसको थोड़ा सा अपने हिसाब से भी आप research कर लेना, इस वक्त के हिसाब से बड़ी risky game है, ये वाली, hyper chain x, तो आने वाले time में अगर इसको आपने, इसको future के लिए रखना है, तो ज ज्यादा से ज्यादा 10-20 dollar, लेकिन वो अभी जब ज्यादा down जाएगा उसके बाद, क्योंकि इसमें अभी कोई chance नहीं है, एकदम जो market cap है, boom, एकदम एकदम इसके अंदर market cap आ जाए, क्योंकि इसका product भी नहीं है, ठीक है, anyway, ये छोटा से review था, hyper chain x के बारे में, लोगों न बहुत अच्छा पैसा कमाया, ठीक है, अब time में profit booking का, thank you so much, have a good one, take care and bye bye